Hello friends, welcome to my channel. Ganesh Chaturthi आ रही है और गणेश जी के प्रिय मोदक बनाना तो बनता है, तो चलिए मोदक बनाते हैं। उसके लिए पैन में मैंने एक चम्मच देसी घी लिया है और उसके गर्म होते ही मैं उसमें डाल रही हूँ आधा कप सूजी। मैंने यहाँ पे बारीक सूजी ली है। अगर आपके पास सूजी बारीक नहीं है तो आप सूजी को एक बार मिक्सी में ग्राइंड कर लें, आपकी सूजी बारीक हो जाएगी। पर सूजी हमें बारीक ही लेनी है, तभी मोदक अच्छे बनेंगे। तो बस हमें इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे रोस्ट कर लेना है। फ्लेम को हमें हाई बिल्कुल नहीं करना है और हमें सूजी का कलर भी चेंज नहीं करना है। बस हमें इतना रोस्ट करना है कि सूजी का कच्चापन चला जाए। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा तो मोदक का कलर अच्छा नहीं आएगा और टेस्ट में भी डिफरेंस आ जाएगा। तो बस सूजी हमारी रोस्ट हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर एक कप दूध ले रही हूँ, जिससे मैं थोड़ा-थोड़ा डाल रही हूँ इसमें। एक साथ हमें दूध नहीं डालना है क्योंकि हो सकता है ये दूध ज़्यादा हो जाए तो हमारा जो बैटर है वो बहुत ही लिक्विड ही बन जाएगा। और अगर एक बार डाल देंगे, एक बार में ही डाल देंगे तो कई बार लम्स होने के भी चांसेस होते हैं। तो बस इसीलिए हमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालना है और इसे मिक्स करते जाना है। दूध डालते ही सूजी दूध को सोक करने लग जाएगा और फूलने लग जाएगी सूजी हमारी। तो देखिए ये दूध सोक हो चुका है सारा और अच्छे से सूजी ने एब्जॉर्ब कर लिया है दूध को। और इस इतने सारे आधे कप सूजी में मेरा एक कप दूध में से थोड़ा सा दूध बच भी गया है। तो बस अब यहाँ पे मैं वन फोर्थ कप चीनी डाल रही हूँ। चीनी आप बढ़ा सकते हैं अगर आप कंडेंस्ड मिल्क नहीं डाल रहे हैं। मैं यहाँ पे कंडेंस्ड मिल्क डाल रही हूँ दो चम्मच। तो इसलिए अगर आप कंडेंस्ड मिल्क नहीं डालना चाहते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपने यहाँ पे मिल्क का इस्तेमाल तो किया ही है, दूध से इसमें अच्छा टेस्ट आ चुका है। तो अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, बस चीनी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं आप। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ मैं। हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और पैन छोड़ने लग जाए बैटर को तो समझ लीजिए कि हमारा बैटर अच्छे से पक चुका है। देखिए किस तरह से ये इकट्ठा हो रहा है बर्तन में और ये बर्तन को छोड़ रहा है, मतलब हमारा ये पक चुका है। अब हम इसे गैस ऑफ करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम स्टफिंग देख लेते हैं क्या चाहिए हमें स्टफिंग के लिए। तो मैंने यहाँ सूजी काजू ग्रेट की है, पिस्ता ग्रेट कर लिया है, दो से तीन से चार चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट लिया है और चार से पाँच खजूर लिए हैं डेट्स, उसे मैंने कट कर लिया है और इसे हम अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे सबको आपस में। तो यहाँ पे मैं चीनी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि खजूर भी मीठा होता है और जो मिश्रण हमने तैयार किया है वो भी मीठा है। और अब हम इसके बॉल्स बना लेंगे। अगर आपसे बॉल्स नहीं बन रहे, क्योंकि ये वैसे भी खजूर चिपचिपा होता है तो बॉल्स बहुत ही आराम से बन जाते हैं, पर अगर आपका खजूर थोड़ा सा सूखा है या आपसे बॉल्स नहीं बन रहे हैं तो या आप यहाँ पे चार से पाँच ड्रॉप या आधा चम्मच कंडेंस्ड मिल्क डाल दीजिए और उसके बाद ये बहुत ही अच्छे से चिपचिपे हो जाएंगे और बॉल्स बन जाएंगे। तो सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं। केसर मैंने लिए हैं थोड़े से, उसमें गर्म पानी डाल के उसे भिगोने के लिए रख दिया है।
उसके बाद हमारा बैटर ठंडा हो चुका है। ये पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है, हमें पूरा ठंडा नहीं करना, बस इतना कि हम हाथ से इसे छू सकें। इसे मसल के अच्छे से तैयार कर लेंगे, चिकना कर लेंगे। और उसके बाद हम एक थोड़ा सा पोर्शन लेंगे इस बैटर से और उसमें जगह बनाएंगे और उसमें जो हमने खजूर के बॉल्स बनाए थे, एक बॉल रखेंगे, वापस से उसे कवर करेंगे चारों तरफ से। इसके बाद इसे गोल गोल गोली बना के ओवल शेप देंगे और कुछ इस तरह से मोदक का शेप दे देंगे। उसके बाद हमें फॉक लेना है, फॉक की हेल्प से इसमें चारों तरफ घुमाते हुए डिज़ाइन दे देनी है, इससे मोदक की डिज़ाइन बन जाएगी। तो ये बिना मोल्ड से मैं बना रही हूँ, यानी कि ये बिना मोल्ड के मोदक हैं। अगर आपके पास मोल्ड नहीं है मोदक का तो भी आप मोदक बहुत ही आराम से बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप मोदक का मज़ा नहीं ले पाएंगे। तो बस कुछ इसी तरह से हमें मोदक बनाने हैं। एक मैं आपको और बना के दिखा देती हूँ। बॉल्स को लिया मैंने, उसमें खजूर के बॉल को फिल किया, उसके बाद उसे मोदक का शेप दिया, ओवल शेप देना है मुझे, एक तरफ से पकड़ के उसे थोड़ा सा पतला कर देना, ओवल शेप आ जाएगा। और उसके बाद फॉक से हमने इसमें डिज़ाइन दे दिया, तो ये बिल्कुल मोदक की डिज़ाइन में आ गया। तो बस ऐसे ही ऊपर से थोड़ा सा अच्छे से इसकी शार्प कर दिया और उसके बाद इसे प्लेट में रख दिया। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, आप इसे बड़े आराम से बना सकते हैं। और मैं यहाँ फॉक से डिज़ाइन दे रही हूँ, आप फॉक से दे सकते हैं, टूथपिक से दे सकते हैं, जैसे चाहें, पर ये बहुत ही अच्छे लग रहे हैं दिखने में भी और खाने में भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो बस अब सारे मोदक हम इसी तरह से बना लेंगे। तो इस Ganesh Chaturthi पे आप एक बार ज़रूर इस मोदक को ट्राई करिएगा, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, बिना किसी झंझट के, बिना किसी मोल्ड के। और ये बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं, बिल्कुल ट्राई करिएगा। तो अब हमारे सारे मोदक बनके तैयार हो चुके हैं। ये आधा कप सूजी से इतने सारे मोदक बनके तैयार हो गए हैं। अब एक लास्ट काम है जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना करें, बस उससे थोड़ा सा दिखने में सुंदर लगेगा। मैं केसर के धागे इस पर एक एक धागा लगा रही हूँ, इससे कलर भी अच्छा आ जाता है, एक हल्का सा येलो टिंट आ जाएगा और दिखने में भी बहुत सुंदर लगेगा। तो तैयार है हमारे मोदक बनके। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फैमिली एंड फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। एंजॉय।